नमस्कार दोस्तों और स्वागात अब सभी का एक और जबरदस्थ वीडियो में जहांपर हम रिव्यू करने जा रहे हैं इस रिव्यू में जो इंपूट्स होंगे वो हमारे पूरे टीम के होंगे क्योंकि सभी ने लगबख थोड़ा थोड़ा इस फोन को इस्तिमाल किया है और सभी का एक्सपीरियंस कैसा रहा इसका जो कैमरा है वो तो जबरदस्थ है ही लेकिन जो प्राइस है इसकी 70-80,000 रुपे के आसपास जो मिलता है ये फोन इस प्राइस में कैमरा के अलावा और भी चीज़े बढ़िया देता है या नहीं सभी चीजों के बारे में डीटेल है बता लगाएंगे इस वीडियो में मैं हूँ दिवे कांथ और चलिए शुरू करते है टेक की बात गाइडिंग टेक आने GT हिंदी के साथ इस वीडियो में आगे बनने से पहले आपको 31 बता दो कि यूटूब में एक नया फीचर आ है साइड में वीव प्राइट का आप्शन मिल जाएगा वहाँ पर जाए इस फोन को आप वहाँ से डिरेक्ली परचेस कर सकते हैं सबसे पहले इस फोन के डिजाइन के बारे हैं बात करते हैं यहाँ पर पूरे टीम की जो इंपूट है वो थी इस फोन में आपको जो एक्सपिरियंस मिलता है इन हैंड फील वो प्रीमियम मिलता है यह फोन आपको यूनिबोडी लगेगा जो इसका मेटल फ्रेम है और जो इसका सिरमिक बैक है वो अच्छे से मर्ज होता है और आपको एक ओवराल इन हैंड फील सबड़ दस देता है फ्रंट की साइड में आपको कॉर्णिंग गरोला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन मिल जाता है और बैक आपको मिलता है सिरमिक का कैमरा मॉडिल का जो हम्प है वो बहुत ही बढ़िया से मल्ज होता है इसके बैक के साथ जो आपको एक smooth experience देता है देखने में भी और in-hand feel के मामले में भी फोन जो है थोड़े से heavier side में है लगबग 29 ग्राम का आपको ये मिल जाएगा लेकिन weight distribution बढ़िया होने के कारण आपको जो in-hand feel है ये phone जबड़स देता है और वही आपको इस Xiaomi वाली feel जब तक सूरज चांद रहेगा IR Blaster का नाम रहेगा Xiaomi में आपको वह चीज मिल जाती है और देखो इस Xiaomi जो है इस चीज को लेके काफी consistent है अपने budget devices में और flagship devices में आपको वह चीज मिल जाती है जो कि आपको micro vibrations भी बढ़िया से feel कराता है टाइपिंग के वक्त चाहिए आप pocket में रख लिजेए इस phone को आपको जबरदस vibration feedback मिलता है Face Unlock के साथ साथ आपको in-display fingerprint sensor भी बिल जाता है और दोनों ही बढ़िया से काम करते है Now call and connectivity में आए तो यहाँ पर आपको 16 5G bands मिल जाते है जिनमें stand alone और non stand alone दोनों ही यह support करता है और major 5G bands यह अराम से ले लेता है तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली है चाहे call quality हो, video calls हो इन सभी में यह phone बढ़िया से perform करता है और आपको call drops और as such कोई network connectivity problem नहीं आएगी इस phone में Now बात कर लेते हैं इस phone के display के बारे में और यह इस phone का highlight भी है यहाँ पर आपको मिलता है 6.73 इंच का 120 Hz का LTPO AMOLED डिस्पले जिसकी peak brightness जाती है 1900 तक साथ ही मिलता है आपको Dolby Vision और HDR10 Plus का certification देखो यह E6 AMOLED display है यहाँ पर आपको अब तक का Android का सबसे bright display मिलता है लगपक 1900 nits तक का peak brightness जिसके कारण आपको outdoor visibility बढ़िया तो मिलती है ही साथ ही आपको जो बढ़िया brightness के साथ जो color saturation level है, vibrancy है overall display quality बढ़िया मिलती है इस phone में यहाँ पर multimedia भी कमी नहीं मिलेगी आपको Netflix में आपको HDR और Dolby Vision का support मिल जाता है जिसके कारण आपको बढ़िया multimedia experience भी मिलता है अब multimedia की बात कर ही ली है तो यहाँ पर audio को भी इंक्लूड करना चाहूंगा यहाँ पर audio में भी कमी नहीं मिलेगी true studio speakers मिल जाते हैं आपको जो की बढ़िया से tune करेंगे हैं loud हैं, clear हैं और Dolby Atmos का support भी मिल जाता है जिसके कारण आपको overall multimedia experience यह phone जबर्दस देता है And now अब आयाते हैं one of the most highlighted feature of this phone वो है इसका camera यहाँ पर Xiaomi ने देखो partnership में बनाया है इसके camera को Laika के साथ और यह partnership देखो ना सिर्फ paper में यहाँ पर आपको actual जो photographs हैं जो output हैं वहाँ पर भी नजर आती है यहाँ पर जो तीनो camera है आपको तीनो 50 megapixel के मिल जाते हैं जो उसका primary और telephoto camera है वहाँ पर आपको OIS का support भी मिल जाता है जो उसका ultra wide camera है उससे आप macro, autofocus के साथ up to 5 cm तक खीश सकते हैं और telephoto से भी आप macro shots ले सकते हैं up to 10 cm तक और front में आपको मिल जाता है 32 में अपिसल का selfie camera अब देखो यहाँ पर जो main primary camera है वो इतना highlight इसलिए हुआ है क्योंकि वहाँ पर इन्होंने एक इंच sensor का इस्तेमाल किया है जातर जो smartphone आते हैं उन सब में से यह अब तक का सबसे बड़े sensor वाला camera है दोको बड़े sensor का नदीज़ा यह है कि यहाँ पर आपको ज्यादा light के साथ साथ ज्यादा details जाती है इसके sensor में जिसके कारण आपको जो output है वो well detailed मिलती है और वो चीज़ actual इसके primary camera में भी नजर आता है दोको इस phone से आप दो modes में खीश सकते है photographs एक Leica Vibrant और एक Leica Authentic यह अब आपको थोड़े से natural photos चाहिए तो आप Leica Authentic के साथ जा सकते हैं जिसमें आपको थोड़े सा innate effect भी देखनी हो मिल जाएगा जिसके कारण जो focus है वो जातर subject में जाता है जो overall image आपको थोड़े से processing के साथ बढ़िया सा लगता है और एक Leica Vibrant का option भी मिल जाता है जो कि थोड़े से color boosted pictures लेता है और थोड़े से आपको vibrant भी लगेंगे ओ फोटो देखने में देखो ज़ातर लोगों को Leica Vibrant पसंद आएंगी क्योंकि वो colorful है, ज़ादा vibrant है चाहे आप daylight shots ले लिजे, चाहे आप HDR shots ले लिजे सभी में जो overall processing है phone की वो आपको जबरदस्त मिलती है जैसी आप portrait mode या फिर टेलिफोटो में switch करते हैं तो ये phone definitely आपको अपना दीवाना बना देगा जैसे कि आप देख सकते है pictures यहाँ पर अगर आप varied condition में भी ले रहे हैं तो आपको बढ़िया portrait shots मिलती है बढ़िया edge detection के साथ पीछे जो background bokeh है वो काफी natural निकाल कर देता है इस photo sample का तो मैं actually fan हो गया हूँ इस picture को इसने बहुत बढ़िया से capture किया यहाँ पर तीनो face अच्छे से focus में है साथ ही आपको जो background bokeh मिलता है बिल्कुल DSLR जैसा effect देता है तो भई मानना पड़ेगा इसका जो 75mm का telephoto lens है वो आपको बढ़िया output निकाल कर देता है साथ ही नीचे जो badging मिलती है Leica की वो आपके picture में एक subtle सा professional look भी देती है इतना ही नहीं इस phone को जो camera है आपको low light में बढ़िया pictures निकाल कर देता है इसका जो primary camera especially वो आपको well-lit pictures निकाल कर देता है आपको जो exposure level है उसको अच्छे से maintain रखता है साथ ही जो lighting है उसकी जो warmth है उसको भी काफी अच्छे से preserve करता है वीडियो की बात कर लेते हैं तो यह phone जो है up to 8K 24fps तक ही सकता है इसके तीनों camera's से आप 4K 60fps videos ले सकते हैं लेकिन जो camera switching है आपको मिलती है up to 3090fps 60fps से video output काफी बढ़िया मिल जाएंगे stable के साथ साथ आपको जो HDR effect है वो भी जबरदस मिलता है इसके camera से तो video के महामले में भी यह phone काफी बढ़िया है नो कुछ चीज़े मैं highlight करना चाहूंगा इसके back camera में यहाँ पर जो consistency है तीनों camera's में यानि के color accuracy आपको बढ़िया मिलती है लेकिन थोड़ से low light में आते है तो वहाँ पर noise के साथ-साथ जो softness है, skin tones वगरा को काफी ज़ादा soft कर देता है और जातर जगा मैंने यह चीज़ नोटिस करी है Xiaomi जो है selfie camera में skin को थोड़ सी whitish करने के कोईश करता है जो की natural नहीं लगता तो इसको जो front camera है वहाँ पर अभी भी थोड़ी सी काम करने की ज़रूथ है और यहाँ पर मैं जो front camera है इससे थोड़ा साथ ज़ादा expect कर रहा था उसी के साथ-साथ यहाँ पर आपको धेरो filters वगरा मिल जाते है लाइका के, जिसका black and white filter वह आपको बहुत बढ़िया लग सकता है जिनको black and white photos पसंद है उसी के साथ-साथ बहुत सारे options पगरा मिल जाते है इसके overall camera में जो लोग camera enthusiast है उनको काफी पसंद आएगा इसका overall camera यह तो हो गई camera की कहानी अब आजाते हैं इसके performance पे यहाँ पर आपको मिल जाएगा Snapdragon 8 Gen 2 processor साथ ही LPDDR 5X RAM benchmarks आपके screen के सामने हैं आपको बढ़िया benchmarks मिल जाते हैं साथ ही CPU throttling test में भी अच्छे से survive कर गया यहाँ पर आपको जो green zones है वो जादा देखने हों मिलते हैं red zones तो है ही नहीं कोई साथ भी game खेल लीजिए आपको लगबख highest settings मिल जाती है सभी में आप कुछ games को अभी भी 90 fps का माँ पर support नहीं मिलता है आप यहाँ पर max to max 60 fps में खेल सकते हैं लेकिन जो fluidity है game में आपको वो चीज बढ़िया सा नजर आती है देखो flagship processor है यहाँ पर आप expectation भी वही रखेंगे और यह phone वो सारी चीज़े बढ़िया से deliver करता है चाहे app, opening, app, closing, app, switching साथ साथ जो RAM management है इन सभी में यह phone आपको बढ़िया लगेगा and now software की बात कर लेते हैं यहाँ पर यह phone जो out of the box आपको मिलता है MIUI 14 के साथ based on Android 13 यहाँ पर security patch update अभी के time में तो देखो January का मिलता है March आचो का है February का जो security patch update है अब तक नहीं आया तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा बाकी software experience आपको देखो lag free मिलता है, बहुत stable software मिलता है आपको जो overall software experience 120Hz के display के साथ काफ़ी fluid लगेगा एक चीज़ और यहाँ पर company ने promise किया है 3 साल का major Android updates साथ ही 5 साल का security patch update भी and now finally battery पर आजाते हैं यहाँ पर आपको मिल जाता है 4825 मिल आमप और की battery साथ ही box के अंदर ही आपको मिलता है 120W का fast charger साथ ही साथ आपको मिलता है यहाँ पर 50W तक का wireless charging का support और साथ साथ मिलता है आपको 10W का reverse wireless charging भी जो की एक flagship experience देता है यहाँ पर देखो एक flagship phone से आप जो चीज़ एक्सपर करते हैं बैटरी में especially यहाँ पर आपको wireless charging, reverse wireless charging और साथ ही 120W का fast charging मिलती है चाहिए आप battery backup भी ले लिजे आपको एक दिन का अराम से देता है लेकिन यहाँ पर अगर आप 2K display पर रखते हैं याने की highest resolution में रखते हैं तो हो सकता है आपको दिन में एक और बार charge लगाना पड़ जाए लेकिन अगर आप full HD plus resolution में रखते हैं वहाँ पर यह phone अराम से एक दिन निकाल लेता है अगर आप heavy usage भी करते हैं तो आपको जल्दी charge लगाने की ज़ुरत नहीं पड़ेगी एक दिन की battery backup तो मिल ही जाती है and now finally बात करते हैं word it के बारे में देखो यह phone जातर जो boxes है flagship के वो टिक करता है कुछ चीज़ें हो सकती है जो खटके जैसे की IP rating लेकिन उसके अलावा बाकी सारे boxes को यह टिक करता है और मेरे साब से आपको अगर premium experience चाहिए बढ़िया design चाहिए बढ़िया display quality चाहिए और एक performance भी बढ़िया चाहिए साथ ही जो camera है वो भी जबरस ताहिए अलगबग 70-80,000 रुपे में तो यह phone वो सारी चीज़े बढ़िया से डिलिवर करता है आपको उम्मीद आपको यह वीडियो पसंद आए होगा कुछ सुझाव हो कुछ पूछना हो इस phone के बारे में नीचे comment section में पूछ लेज़ेगा साथ ही हम बहुत सारा comparison लेकर आ रहे है इस phone के साथ तो बने रहेगा subscribe करके bell icon दबाना मत भूलना ताकि आपको वो सारे comparison का notification जल्दी मिल जाए सबसे पहले इस phone का हम comparison लेकर आएगे iPhone 14 Pro के साथ बस देखने के लिए कि इसका जो camera है वो कितना बढ़िया है तो मिलते हैं जल्दी कुछ आएसे वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye, take care